राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। करीब दो महीने पहले मैंने aalu ke chips की एक शॉर्ट वीडियो आपके साथ शेयर की थी, जो कि मैंने काफ़ी सारी क्वांटिटी में बनाए थे। आपके बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे इन chips के लिए। तो ज़्यादा क्वांटिटी में chips वगैरह जब बनाती हूँ, जब मुझे कहीं जाना होता है मतलब हमें सफ़र वगैरह पे जाना होता है, क्योंकि ये बच्चों की पसंद की चीज़ें होती है ना, इसी वजह से सफ़र के लिए ज़्यादा क्वांटिटी में बनाई जाती है। तो मैंने सोचा फिर से वही टाइम आ चुका है, हमारा जाने का टाइम आ ही रहा है और मैं ज़्यादा सी क्वांटिटी में ही आलू के chips घर में बना रही थी। तो फिर सोचा आपके साथ भी रेसिपी शेयर कर ही देती हूँ। यहाँ पर देखिए, करीब मैंने एक से डेढ़ किलो के जितने आलू ले लिए हैं और यहाँ पर आलू को मैंने अच्छी क्वालिटी का लिया है। मतलब अच्छे chips बनाने हैं तो आलू भी अच्छी क्वालिटी के लेना होगा, जैसे कि चिप्सोना वगैरह के आलू होते हैं। इनको मैंने छील लिया है और छीलने के बाद पानी में अच्छे से धो लिया है और इनको एक प्लेट में निकाल लिया है। अब इनको हमें कट करना शुरू कर देना है। उसके लिए हमें क्या करना है, एक बड़ी सी बाउल या बर्तन ले लेना है, उसमें पानी डाल लेना है और एक छोटा चम्मच के जितना फिटकरी यहाँ पर लगा लेनी है। फिटकरी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद हमें chips बनाना शुरू कर देना है। अब देखिए, chips को आप जितना पतला करके काटोगे आपके chips उतने ही वाइट कलर के बनेंगे और जल्दी से सीख के तैयार भी हो जाएँगे। chips की थिकनेस अगर मोटी रहेगी तो chips देर से सीखेंगे और उनका कलर लाल भी हो जाएगा। chips का लाल होने का दो कारण होते हैं, वैसे आके आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर मैंने पोटैटो चॉपर, ठीक है ना, जो chips काटने वाला हमारा कटर होता है, मैंने वही ले लिया है और जितने भी यहाँ पर ये आलू थे इसके मैंने chips कट कर लिए हैं। अच्छा, पोटैटो पोटैटो नहीं, जो chips हमारा चॉपर होता है, यानी कि इसे chips बनाना एक तो आसान होता है और ये बहुत ही जल्दी से बन भी जाते हैं। तो देखिए, एक सवा किलो आलू के chips को मैंने करीब यहाँ पर पाँच से सात ही मिनट का टाइम लगाया, सारे कट करके तैयार कर लिया और सारे एक ही जैसे साइज के भी कटे हैं, ठीक है ना। तो आसानी रह जाती है। इसी तरीके से चॉपर से आप chips को कट कर ले। अब मैं अंदर लेके चली गई थी सिंक के पास, क्योंकि इनको धोना ज़रूरी होता है। चलते पानी में इनको पाँच से छः बार या सात बार, जब तक इसका वाइट वाइट पानी आना बंद नहीं हो जाता, जब तक इनको धोना है। उसके बाद मेरा जो काउंटर है ना, ये काफ़ी बड़ा है, तो मैंने यहाँ पर ही एक दुपट्टा बिछा लिया है। इसके नीचे मैंने कॉटन के टॉवल वगैरह बिछा रखे हैं, उसके ऊपर मैंने कॉटन का दुपट्टा बिछाया है और सारे के सारे chips यहाँ पर फैला दिए हैं। chips को कुछ इस तरीके से फैलाएंगे, एक एक करके, ऊपर नीचे नहीं डालेंगे, नहीं तो इनका जो मॉइस्चर है ना वो खत्म नहीं होगा। तो यहाँ पर मेरी हेल्प करवा रहे थे मेरे हस्बैंड। काफ़ी सारे chips थे, काफ़ी टाइम मुझे यहाँ पे लगने वाला था और chips बनाने में मुझे ज़्यादा टाइम नहीं था, मतलब मेरे पास इतना टाइम नहीं था। तो हम दोनों ने मिलके ये सारे chips अच्छे से इस दुपट्टे के ऊपर फैला दिए हैं। देखिए कुछ इस तरीके से इनको हमें पंखे की हवा में या नॉर्मल टेम्परेचर पर छोड़ देना है कम से कम आठ से दस मिनट के लिए। धूप में इनको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। चलिए chips को बनाने की तैयारी कर देते हैं। यहाँ पर ये मैंने एक चौड़े से मुंह वाली कढ़ाई ली है, इसकी तली काफ़ी हैवी है। जब भी कोई फ्राई वाली चीज़ बनाते हो तो जो कढ़ाई ले रहे हो उसको आप थोड़ा सा हैवी तले में ले। उसके बाद मैंने यहाँ पर रिफाइंड डाल दिया है। chips बनाएंगे रिफाइंड में।
थोड़ा सा हमें यहाँ पर पका हुआ रिफाइंड भी डाल लेना है, इसका एक रीज़न होता है, chips हमारे अच्छे बनते हैं। तो थोड़ा सा कच्चा रिफाइंड और थोड़ा सा पका हुआ रिफाइंड डाल के इसको अच्छा सा गर्म कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए 10 से 12 मिनट का टाइम हो चुका है। जो हमारे chips हैं इसका जो मॉइस्चर है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। ये chips ऐसे हैं जैसे ट्रांसपेरेंट आपको मतलब सब कुछ नज़र आ रहा है। बारीक बारीक काटे थे ना, इसी वजह से ये एकदम ट्रांसपेरेंट बन के तैयार हुए हैं। चलिए chips बनाने की तैयारी करते हैं और उससे पहले थोड़े से chips आपको दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके से इनमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं है। जब इनका मॉइस्चर सूख जाता है तो इस तरीके से ये सिकुड़ने शुरू हो जाते हैं। तो चलिए अब हम बनाते हैं chips. तेल को एकदम खोलता हुआ गर्म कर लेना है और यहाँ पर इतने ही chips डालने हैं ताकि हमारा जो तेल है उसका टेम्परेचर डाउन ना होए। कहने का मतलब ये है, जिस तेल में आप chips को फ्राई कर रहे हो उसका टेम्परेचर लास्ट टाइम तक बिल्कुल भी कम यानी कि ठंडा नहीं होना चाहिए, एकदम हाई रहना चाहिए। जैसे हम घेवर बनाते हैं उसका जो तेल का टेम्परेचर होता है ना एकदम हाई करके रखते हैं, तभी तो घेवर अच्छा बनता है। सेम यही तरीका यहाँ पे है, जब तक तेल का टेम्परेचर एकदम खोलता हुआ अच्छा रहेगा आपके chips जो है बहुत जल्दी से सीख जाएँगे, ठीक है ना, कम टाइम में सीखेंगे और एकदम वाइट कलर के बनेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से मैंने chips को सेक लिया है। जैसे मैंने इनको डाला, कुछ ही देर के लिए छोड़ा, फिर इनको उलटते पुलटते हुए चार से पाँच मिनट का टाइम लगता है वैसे एक बैच को सीखने में, इनको सेक के तैयार कर लिया है। अब यहाँ पर chips इतने सारे हैं कि मुझे यहाँ पर आधा पौना घंटे का टाइम लग ही गया था। तो लगभग में मैंने यहाँ पर ये सारे chips बना के तैयार कर लिए हैं। बस यहाँ पर ये लगभग में दो ही बैच रह रहे हैं। तेल को मैं थोड़ा सा ज़्यादा इसलिए रखती हूँ ताकि मेरा काम थोड़ा जल्दी हो जाए। आज हमें जाना है सफ़र के लिए, हम जाएंगे श्री वृंदावन धाम जी के लिए, तो मैं वहाँ के लिए ये chips बना रही हूँ। लास्ट टाइम भी मैंने ये chips श्री वृंदावन धाम जी के लिए ही बनाए थे, जो कि मैंने वीडियो आपके साथ डिटेल में शेयर नहीं की थी। आपके बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे, इसी वजह से मैंने इस वीडियो को आपके साथ डिटेल में शेयर कर दिया है। तो देखिए यहाँ पर बहुत सारे chips बनके तैयार हो चुके हैं। रास्ते में बच्चों को छोटी मोटी भूख तो लगती है, ठीक है ना, और वहाँ पर बच्चे पैकिंग की चीज़ें ही मांगते हैं फिर, और एक पैक में एक तो चीज़ें अच्छी नहीं आती है, दूसरा क्वांटिटी में भी कमी आती है, तो क्या फ़ायदा है, नुकसान ही है ना अपना। तो इस तरीके से काफ़ी सारे आप chips ले जाके लेके जा सकते हो जब खासकर आप बच्चों के साथ सफ़र कर रहे हो। वैसे बच्चे क्या, ये तो हमें भी सभी को बहुत ज़्यादा पसंद है, घर के बने हुए हैं ना तो अच्छे लगते हैं, खाने में टेस्टी भी लगते हैं। ज़्यादा नमकीन फ्लेवर चाहिए आपको तो यहाँ पर हल्का सा नमक डालिए और इस तरीके से इनको मिक्स कर लीजिए। तो बहुत ही आसानी से हमारे chips बनके तैयार हो गए हो। उम्मीद करती हूँ रेसिपी अच्छी लगी हो।